नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे BPCL के बारे में, क्या आपको इस शेयर पर निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर का आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकता है, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बन रहा है और कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। तो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। तो गाइस, सबसे पहले जो है कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो कंपनी के फंडामेंटल्स जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम के किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारी की सारी पॉजिटिव में गाइस। कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर जो है वो भी पॉजिटिव है गाइस। सो गाइस, आप देख सकते हैं BPCL में आपको बहुत ज़्यादा जो है एक सेलिंग मोमेंटम देखने को मिला और एक बहुत ज़्यादा वीक सेंटीमेंट देखने को मिला। और हमने आपको कहा था गाइस कि आपको BPCL में एक ऐसा ही वीक सेंटीमेंट देखने को मिलेगा और एक ऐसा ही सेलिंग जो है फेज देखने को मिलेगा। तो आप इस शेयर से जो है टाइम रहते रहते निकल जाइए, क्योंकि गाइस हमको पहले ही पता लग गया था कि जो हमारी गवर्नमेंट रिलेटेड कंपनी है गाइस ऑयल की, वो जो है काफ़ी डिस्काउंट में जो है ऑयल को बेच रही है एज़ कंपेयर टू जो प्राइस में वो इंटरनेशनल मार्केट से क्रूड ऑयल को खरीद रही है, जिसकी वजह से इन कंपनियों में डेप्ट भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है। इनके annual growth rate, profit generation, revenue growth rate पे भी काफ़ी जो है नेगेटिव इंपैक्ट इसकी वजह से पड़ रहा है। तो गाइज़, अभी जो है BPCL पे 301 बहुत इंपॉर्टेंट जो है सपोर्ट बना हुआ है। अगर ये सपोर्ट लेवल ये शेयर तोड़ता है तो यहाँ से हमें बहुत ज़्यादा जो है और गिरावट देखने को मिल सकती है और हमें 250 के टारगेट भी यहाँ पे फिर देखने को मिल सकते हैं। लेकिन जब तक ये 300 से ऊपर ट्रेड करे तो इसमें एक तगड़ा कंसोलिडेशन फेज बना रहेगा और जो है ये ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे आपको 330 के जो है टारगेट आने वाले महीनों में देखने को मिल सकते हैं। तो मैं आपको यही राय दूंगा, अगर आप लोग जो है एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तभी BPCL में निवेश करने की सोचे, और अगर आप एक शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है तो इस शेयर में आप ज़्यादा पोजीशंस अभी मत बनाइए। लेकिन गाइज मैं आपको ये कह दूँ, कंपनी का फ्यूचर पर्सपेक्टिव जो है काफ़ी ब्राइट है गाइज। कंपनी फ्यूचर में जो है काफ़ी इंप्रूवमेंट करने वाली कंपनी आने वाले सालों में जो है अपना जो है ग्रीन पावर प्रोजेक्ट से रिलेटेड बिजनेस जो है काफ़ी एक्सपेंड करने वाली है, बहुत इंटरनेशनली और डोमेस्टिकली कई गवर्नमेंट के साथ इनकी जो है एमओयू साइन हो चुके हैं, जिसकी वजह से आने वाले टाइम में ये जो है काफ़ी शेयर को पॉजिटिवली इफेक्ट करेंगे और शेयर में जो है हमें काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट इससे देखने को मिलेगा। तो गाइस, इससे कंपनी के एबिटा में भी काफ़ी सुधार आएगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा, आप जो है एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर की तरह इस शेयर में एक पॉइंट लीजिए, as a short term investor नहीं, क्योंकि शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में ये आपको ज़्यादा रिटर्न बना के नहीं देगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये शेयर जो है आउट परफॉर्मेंस कर सकता है और ये शेयर जो है आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा मल्टी बैगर स्टॉक भी बन सकता है। तो गाइस, मैं आपको यही राय दूंगा, अभी जो इसका चार्ट पैटर्न का सेटअप बना है काफ़ी नेगेटिव बना है, तो अभी आपको इसमें एक साल तक कोई भी जो है ज़्यादा रैली देखने को नहीं मिलेगी। तो अभी आप BPCL को इग्नोर कीजिए। तो गाइस, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद गाइस।